Hi students, welcome to the session all of you. Welcome to Science Adda247. Myself Arshpreet Kaur, your physics educator. So आज मैं आपके साथ कुछ बातचीत करने आई हूँ। काफ़ी सारे बच्चों के मेल्स आ रहे हैं, टेक्स्ट मैसेजेस आ रहे हैं, इवन कि इंस्टाग्राम पे भी मैसेजेस आ रहे हैं कि दीदू प्लीज़ बता दो कि हम पास हो जाएंगे ना फिजिक्स में, because paper बहुत हार्ड आया था, क्या हमको ग्रेस मार्क्स मिलेंगे आ, या किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं, आपका केमिस्ट्री का पेपर हो, चाहे वो आपका मैथमेटिक्स का पेपर हो, चाहे वो आपका इंग्लिश का पेपर हो, आपको हमेशा एक उम्मीद रहती है कि जो आपने पेपर किया है उससे ज़्यादा नंबर आपको मिल जाए। ये सब बच्चों के साथ होता है। जब मैं class 12 में थी तब मेरा भी यही एटीट्यूड था, मुझे भी ऐसा ही लगता था कि यार जो मैंने किया है कुछ चमत्कार हो जाए, जो मेरी कॉपी चेक करे तो वो बिल्कुल भी बुरे मूड में ना हो और नंबर जो है वो भर भर के दे दे। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है तो मैं कुछ रियलिटी चेक्स आज आपको बताने आई हूँ कि किस तरीके से एक्चुअली कॉपीज चेक हो रही हैं, because मेरे बहुत सारे कोलीग्स जो पहले रहे हैं वो अभी भी आज की डेट में भी कॉपी चेक करते हैं। और ये रूल होता है बेटा कि जब भी आपका एग्जामिनेशन कोई भी कंडक्ट करवाया जाता है उसके सेवन डेज बाद उसकी जो कॉपी चेकिंग है वो स्टार्ट हो जाती है। यानी कि अब अगर हम मान के चलें हमारा जो फिजिक्स का एग्जाम था वो चार मार्च था, तो अब फिजिक्स की जो कॉपी चेकिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। सो, uh, काफ़ी ज़्यादा इस बार uh, जो बच्चे हैं वो फिजिक्स के पेपर में अच्छा परफॉर्म नहीं किए हैं eventually. I know this thing, ये फीडबैक्स भी मिल रही हैं, बट आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है बेटा, क्योंकि आ, कभी भी जो भी टीचर आपका पेपर चेक कर रहा होता है वो कभी भी ये नहीं चाहता है कि आप फेल हो जाएं। आपको पता है कि cbse ने इस बार कुछ नए रूल्स बनाए हैं। हर एक टीचर जो कॉपी चेक करने वाला है वो नाइन टू फाइव के टाइमिंग्स में चेक करने वाला है, यानी कि अगर हम वन आवर निकाल दें, उसका लंच टाइम निकाल दें, तो कुल मिलाकर सात घंटे रह जाते हैं। सात घंटे में बीस कॉपी रोज की उसको चेक करने को मिलने वाली है, यानी कि अगर आप एस्टिमेशन लगाकर चलो तो बीस मिनट के आसपास एक कॉपी के ऊपर आपका लगने वाला है किसी भी टीचर का चेक करने के लिए। तो बीस मिनट में वो कोई भी ऐसी है ना गलती जो पहले चांसेस बढ़ जाते थे, एक टीचर को मल्टीपल कॉपीज चेक करनी पड़ती थी एक दिन में और गलतियां होने के चांसेस बढ़ जाते थे, वो कम हो गए, कम हो जाएंगे। मैं ये बोलूँगी कम हो गए नहीं, कम हो जाएंगे, because अभी तो काफ़ी ज़्यादा पेपर की कॉपी चेकिंग बाकी है यार। अभी तो आपका बायो का पेपर पड़ा है, then आपका कंप्यूटर साइंस का पेपर पड़ा है, और अगर कोई कॉमर्स या आर्ट्स स्ट्रीम से हैं तो उनके भी रिस्पेक्टिव पेपर्स पड़े होंगे। सो, इस बार पॉसिबिलिटी जो है वो कम हो जाती है बेटा कि आपका एग्जामिनर ने कोई क्वेश्चन चेक किया, कॉपी चेकर ने कोई को, uh, जो क्वेश्चन था वो चेक किया और वो मार्क्स देना भूल गया, ऐसी प्रोबेबिलिटी कम है। दूसरी बात जो आपको ऐसा लगता है कि दीदू अपन पास हो जाएंगे, तो मैं आपको एक चीज़, पहले तो आपको एक रियलिटी चेक देना चाहती हूँ बेटा। हाँ ठीक है, बोर्ड एग्जाम्स में अगर आपके अस्सी प्रतिशत आ गए या पचासी प्रतिशत आ गए या नब्बे प्रतिशत आ गए, बहुत अच्छा लगेगा सुनने में, बट क्या हम जहां आगे जाने वाले हैं उसमें पचासी परसेंट या नब्बे परसेंट या पचानवे परसेंट मैटर करते हैं? नहीं करता है बेटा। अगर आप एक अच्छे कॉलेज में जाना चाहते हैं तो अब ये जो परसेंटेज का, ऐसा बोलते हैं पंजाबी में, ये परसेंटेज के गेड़े से बेटा बाहर निकल जाओ, क्योंकि अब आज से अगर मैं पिछले दो साल पहले की बात करूं, हर एक यूनिवर्सिटी, हर एक कॉलेज की मैं बात करूं तो उनका जो एडमिशन क्राइटेरिया रहता था वो अलग रहता था। आपके ग्रेजुएशन की बात कर रहे हैं हम, ट्वेल्थ तक ही तो नहीं रहना है ना, आगे भी तो जाना है ना। और लास्ट में बेटा मैं आपको ज़रूर से सुन के जाइएगा, मैं आपको एक गुड न्यूज़ भी देने वाली हूँ जिसमें मैं आपको इवेंचुअली बताने वाली हूँ कि अगर आपने इतने नंबर का पेपर किया है तो कितनी प्रोबेबिलिटी आपकी पास होने की। So stay tune till the end and watch this video till the end and don't forget to subscribe to the channel यार if you are not a subscriber yet. तो अगर आप अपनी ड्रीम कॉलेज में जाना चाहते हैं, आप ड्रीम यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं और आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारे 90% जो एलिजिबिलिटी है वो फॉलो होनी चाहिए तभी हम एडमिशन ले सकते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा। अगर हम एक एक बहुत ही प्यारे से एग्जाम की बात करें, एकदम क्यूट सा एग्जाम है यानी कि CUET exam, common university entrance test, इसमें सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो गई हैं बेटा। कितनी कितनी यूनिवर्सिटीज़ जो इतने बड़े बड़े परसेंटेजेस मांगती थी ट्वेल्थ में, अब इस टेस्ट के अंडर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर मैं बात करूं कोर्स बाय कोर्स चेंज हो गया है। यानी कि अब यहाँ पे ऐसा कोई रूल नहीं है कि आपको 80% या 75% या 70% चाहिए, आपकी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। बाकी कोर्स टू कोर्स डिपेंड करता है, कुछ मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है वो फॉलो करना पड़ता है। अदरवाइज अगर आप ट्वेल्थ में पास हो रहे हैं तो आप CUET का एग्जाम देकर एक अच्छे कॉलेज में पहुंच सकते हैं। सो बेटा वहां तक का सफर इंपॉर्टेंट है। कॉपी चेक होगा, पास हो जाओगे, नंबर अच्छे मिल जाएंगे, ये मुझे पूरा भरोसा है जिन जिन बच्चों ने पेपर को अटेम्प्ट किया है। अब देखो काफ़ी सारे बच्चे ऐसा सोचते हैं कि सिर्फ हमने पेपर में कुछ भी लिख दिया तो नंबर मिल जाए, गाने वाने लिख दिए नंबर मिल जाए, 500 की पत्ती जलाना बेटा ये सब चीज़ें अगेंस्ट था, ये आपको पता है, है ना। सो ये सब I hope आपने नहीं किया होगा। आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए दैट अगर आपने 70 में से, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर आपने 70 में से पास होना है तो आपको 23 नंबर चाहिए, और अगर आपने 23 नंबर में से 18 से 19 नंबर का जो पेपर है वो एकदम टकाटक करा है, यानी कि आपको पूरा भरोसा है कि 18 से 19 नंबर का जो मैंने पेपर किया है वो तो बिल्कुल सही है, और इसके अलावा मैंने अटेम्प्ट तो किया है बट मुझे डाउट है कि वो क्वेश्चन सही होगा नहीं होगा, तो बेटा यहाँ पर इतना अगर मार्जिन रहता है, 18 से 19 नंबर आपके आ रहे हैं, तो ये सुनने में आ रहा है कि इस बार जैसे कि फिजिक्स का पेपर हार्ड था तो there are chances कि जो बच्चा जस्ट 3 या 4 या 5 नंबर से रह रहा है तो उसको मार्क्स देकर पास किया जाएगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे किसी टीचर को कुछ पैसे वैसे खिला दिया और वो नंबर बढ़ा देगा, ना, ऐसा नहीं होगा। वो आपके पेपर को गो थ्रू करेगा, जहाँ पे कोई फॉर्मूला लिखा है, जहाँ पे कोई डायग्राम बनाया है, जहाँ पे कुछ भी यूनिट्स लिखे हैं, जहाँ पर भी मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स देकर आपको पास किया जा सकता है, वो अटेम्प्ट इस बार किया जाएगा टीचर्स के द्वारा। बाकी अगर आपने कुछ भी नहीं किया है, है ना, अगर आप कुछ भी नहीं करके आए हैं पेपर में बेटा, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, बट आप पॉजिटिविटी के साथ बने रहो यार, है ना। इतना ज़्यादा हार्ड कॉपी चेकिंग नहीं होता है।
इस बार चांसेस बहुत कम है कि आपकी कॉपी चेकिंग में कुछ एरर्स होंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि दिन की 20 कॉपी चेक करनी है और टू टू थ्री लेवल वो चेक होगी बेटा, यानी कि सिर्फ एक टीचर डिपेंडेंट नहीं रहेगा। सो, मस्त बेटा, एकदम टेंशन फ्री रहो, जो हो गया है उसको बदल नहीं सकते, बट आगे आने वाली चीज़ें हमारे हाथ में रहती हैं। जैसे कि बायो का पेपर, बायो के पेपर के बारे में बोला जा रहा है कि शायद हो सकता है कि जो बायो का पेपर है वो थोड़ा लेंथी आ सकता है। सो बेटा प्लीज़ प्रैक्टिस, जितना आप प्रैक्टिस कर सकते हैं लिख लिख कर चीज़ों को, डायग्राम्स को बनाइए, ड्रॉ कीजिए, ताकि आप फास्ट अटेम्प्ट कर सकें उस एग्जाम को, ठीक है। उसके बाद जो अपना मेजर गोल है बेटा, that should be the CUET exam, वो सिर्फ और सिर्फ आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। अगर अच्छे कॉलेज में जाना है तो बोर्ड एग्जाम सिर्फ एक लेवल है जिसको अपन को पास करना है, that is not the ultimate goal. हमारा अल्टीमेट गोल क्या है? सीयूटी क्रैक करना। और उसके लिए बेटा हमने ऑलरेडी आपके लिए जुनून बैच स्टार्ट कर दिया है एंड, uh, जुनून बैच में आपकी आज फिजिक्स की, uh, ओरिएंटेशन क्लास है, है ना। एंड, uh, 12 बजे मैं आपको ओरिएंटेशन क्लास के लिए मिलने वाली हूँ। उसके बाद अपना फिजिक्स का सफ़र जो है वो स्टार्ट हो जाएगा सीयूटी का। So please I request you all, जितने भी बच्चे है ना अच्छे, अ, यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं, they are dreaming something big about their career, they should come and enroll in the Junoon batch. What you have to do is बेटा आपको सिंपली Adda247 टाइप करना है, आपको ऑल कोर्सेज में जाना है, स्कूल के ट्वेल्थ कैटेगरी में cbse board class 12 पे क्लिक करना है। These are the batches I am talking about. अब जब बात आती है कि मैम सीयूटी एग्जाम क्या है, तो बेटा सीयूटी एग्जामिनेशन में आपके अपने पास तीन सेक्शंस होते हैं। सेक्शन ए में लैंग्वेज होती है जो कि मैंडेटरी होती है, काफ़ी सारे कोर्सेज में आपको लैंग्वेज का पेपर देना ही पड़ता है, जो भी आपने क्लास इलेवंथ एंड ट्वेल्थ में लैंग्वेज ली होगी। लेट्स सपोज आपने इंग्लिश लिया है, हिंदी लिया है, तो उसके हिसाब से आपको एक लैंग्वेज चूज करना पड़ेगा। तीन डोमेन के सब्जेक्ट्स चूज करने पड़ेंगे। अगर आप पीसीबी के स्टूडेंट्स हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी चूज करिए, पीसीएम है तो physics, chemistry and mathematics use करिए। फिर उसके बाद अगर अपन बात करें नेक्स्ट, आपको सेक्शन 3 में जीटी, आ, जीटी में अगर अपन बात करें तो यहाँ पे बेटा जो ये चीज़ें रहती हैं वो डिफरेंट रहती हैं, ठीक है। जीटी में ये चीज़ें जो रहती हैं वो डिफरेंट रहती हैं। सो, आपको इस बैच में एनरोल करना है, जाना है यहाँ पे, आपको बाय now पे क्लिक करना है and you have to feed the code as Y549। जैसे ही आप Y549 लगा के अप्लाई करेंगे, ये जो कोर्स है आपको 2904 रुपीज़ का पड़ेगा only. Go and enroll in this. अगर आप, आप एक्स्ट्रा बेनिफिट्स चाहते हैं, बिकॉज इस, अ, कोर्स में आपको ई बुक्स तो मिल ही रही हैं, आपको मॉक टेस्ट भी मिल रहे हैं, बट अगर आपको बुक्स चाहिए, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, अगर आपको बुक्स चाहिए आपके घर पे, सो इन दैट केस बेटा आपको व्यू ऑल पे क्लिक करना है, आपको सीयूटी महापैक में जाना है। महापैक में what are the benefits, Y549 जैसे ही आप कोड अप्लाई करेंगे तो बेटा ये आपको 4398 का पड़ेगा, जिसमें you will be getting books at your home, All the live classes of Junoon batch, you'll be getting ebooks, you'll be getting mock test, everything. So beta, this should be your ultimate goal, ठीक है? This should be your ultimate goal. Go and enroll in this. And uh, इसकी क्लासेस बेटा मंडे से स्टार्ट हो जाएंगी फिजिक्स की, and I want you all to come and enroll in this, ठीक है? So see you all in the classes, love you all, take care, do comment in the comment section कि आपका सेट कौन सा था और कितना डर लग रहा है भाई फिजिक्स के एग्जाम में क्या होने वाला है। तो see you all soon in the classes, till then take care.